हेलो फ्रेंड्स आज मैं बनाने जारी हूँ मुंफली की बर्फी मुंफली जो होती है एनर्जी से भरपूर होती है और बहुत पॉस्टिक भी होती है तो इसका इस्तेमाल हम रद उपवासों में कर सकते हैं तो आज मैं मौंफली की बर्फी बनाने का तरीका बताने जा रही हूँ, तो इसका इस्तेमाल कैसे करना है, चलिए देखते हैं, तो इसके लिए सबसे पहले मौंफली को इस प्रकार से कडाही में डालके भून लेना है, गैस की फ्लेम बिलकुल कम कर देनी है, और इसे इस प्रकार से चलाते हुए इसे भूनना है, और कंटिनेर्सली चलाने की जरूरत नहीं है, बीच-बीच में इस प्रकार से आप चलाते जाएंगे, तो भी बढ़ियां से ये भून जाएगी और जलेगी भी नहीं, तो ये मैंने बीच-बीच में चलाते हुए, ये दिखिए, अब ये मुवफली पूरी भून चुकी है, तो मैंने इसे निकाल के ठाली में फैला दिया है, और जब ये ठंडी हो जाएगी, अब इसे कम से कम आदे गंटे के लिए हम छोड़ देंगे, और जब ये ठंडी हो जाएगी, अब इसे छू के देख लेते हैं, ये ठंडी हो चुकी है, तो अब इसका जो उपर का चिलका है, कवर है, इसे हम निकाल देंगे, तो इस प्रकार से हाथ से रगड़ के इसके चिलके को निकाल देना है, तो ये दिखिए, मैंने निकाल के उसे अलग कर दिया है, और अब बिल्कुल साफ सुत्री मुमफली दिख रही है, तो अब इसे मिक्सी में पीस भी लेना है, तो ये मैंने इसे मिक्सी में पीस लिया है, और बिल्कुल महीन पाउडर नहीं बनाना है, हलका सा दरदरा सा रहे, तो ये मैंने मुमफली को पीस लिया है, ये दिखिए, अब इसे हम रख देते हैं, एक साइड, और इसके अलावा हमें लेना है, एक कप शकर, और लेना है मावा, ये मैंने घर पे ही बनाए हुआ है, इस खोवे का इस्तिमाल हम करेंगे, तो सबसे पहले, कडाही में खोवे को डाल लेना है, इसे डाल कर और गरम होने के लिए रख देंगे, और गैस की फ्लेम यहाँ पे भी बिल्कुल सिंपे ही रखना है, क्योंकि जादा तेज पे रखेंगे, तो खोवा जलने लगेगा, तो क खोवे का सकते ही दूट डाला है करिवं एक वंटी स्पून जैसा, आपके बाहने लिएक दोटा है, और अव इसे इस प्रकार से चला देंगे, ताकि अफैक नीचे से चिपके नहीं खोवा, तो अब इसमें डाल रही हूँ मैं एक कप शक्र जाल ती रहाएंगे, ताकि शक जासनी जासे बनाना है तो अलग से फिर चासनी बनानी नहीं पड़ेगी तो खोवा में ही मैंने शक्कर डाल दिया है और उसे पीगलने के लिए ऐसे भग दिया है अब इसे थोड़ा सा इस प्रकार से चलाते रहेंगे ताकि नीचे जले नहीं वह तो यह दिखिए इस प्रका कर लेंगे तो यह मैंने रख दिया और यह देखिए तब तक शक्कर भी साइद पीगल गई होगी देख लेते हैं यह देखिए शक्कर भी पीगल चुकी है तो चासनी बनके तयार है बस अब इसमें जो मौफली का चूरा है वो इसमें मिला लेना है और अब इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे इस प्रकास अच्छे से मिला लेना है इसे यह देखिए और ये देखिए ये पैयार हो चुकिया है अब इसे हम गैस को बंद कर देंगे और इस मिश्रन को थाली में फैला देंगे थाली हमने पहले से तयार कर लिए थी यही लगाके रख लिया था तो अब इसमें सीदही से ड़लके और फैला देना है इसमें थोड़ा सा चिपग गया है वो आप इस प्रकार से निकाल सकते हैं और अब इसे फटा-फट से फैला लेंगे बहुत ही आसान तरीका है इसे बनाने का आप बहुत आसानी से बना सकते हैं मैं तो नवरात्री से पहले इसे बना के रख लेती हूँ और नवरात्री में इसका इस्तिमाल करती हूँ बगवान को भोग लगा दिया और फिर प्रसाद जैसा उसे ले लिया तो ये इस प्रकार से आप पना के देख सकते हैं बहुत ही आसानी से बन जाता है ये देखिया अब इसे हम ठंडा होने के लिए रख देंगे एक से दो घंटे के बाद छूके देखने के बाद देखिए से काटने के बाद आप आसानी से प्लेट में निकालके मैं आपको दिखा रही हूं ये दिखे बड़ी आसानी से निकलके भी आ जा रहा है ये दिखे बढ़िया मुंफली बनके मुंफली की बर्फी बनके तयार हो चुकी है तो आप जरूर बना के दिखिए बहुत ही आसान